मित्रों, कहा जाता है कि दुनिया की सबसे बड़ी योद्धा माँ होती है। ये भी कहानी उसी पे आधारित है। तो मित्रों, आपसे रिक्वेस्ट है कि इस कहानी को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो इस कहानी का नाम है माँ का त्याग। एक गरीब परिवार में एक सुंदर सी बेटी ने जन्म लिया। बाप दुखी हो गया। बेटा पैदा होता तो कम से कम काम में तो हाथ बटाता। उसने बेटी को पाला ज़रूर, मगर दिल से नहीं। वो पढ़ने जाती थी तो ना ही स्कूल की फ़ीस टाइम से जमा करता और ना ही कॉपी किताबों पर ध्यान देता था। अक्सर दारू पीकर घर में कोहराम मचाता था। उस लड़की की माँ बहुत अच्छी व बहुत भोली भाली थी। वो अपनी बेटी को बड़े लाड़ प्यार से रखती थी। वो पति से छुपा छुपा कर बेटी की फ़ीस जमा करती और कॉपी किताबों का खर्चा भी देती थी। अपना पेट काटकर फटे पुराने कपड़े पहनकर गुजारा कर लेती थी, मगर बेटी का पूरा ख्याल रखती थी। पति अक्सर घर से कई दिनों के लिए गायब हो जाता था। जितना कमाता था, दारू में ही फूंक देता था। वक्त का पहिया घूमता गया। बेटी धीरे धीरे समझदार हो गई। दसवीं क्लास में उसका एडमिशन होना था। माँ के पास इतने पैसे ना थे जो बेटी का स्कूल में दाखिला करा पाती। बेटी डर डराते हुए पापा से बोली, पापा, मैं पढ़ना चाहती हूँ। मेरा हाई स्कूल में एडमिशन करा दीजिए। मम्मी के पास पैसे नहीं हैं। बेटी की बात सुनते ही बाप आग बबूला हो गया और चिल्लाने लगा। बोला, तू कितनी भी पढ़ लिख जाए, तुझे तो चूल्हा चौका ही संभालना है। क्या करेगी इतना पढ़ लिख कर? उस दिन उसने घर में आतंक मचाया, वह सबको मारा पीटा। बाप का व्यवहार देखकर बेटी ने मन ही मन में सोच लिया कि अब वो आगे की पढ़ाई नहीं करेगी। एक दिन उसकी माँ बाजार गई। बेटी ने पूछा, माँ, कहाँ गई थी? माँ ने उसकी बात को अनसुना करते हुए कहा, बेटी, कल मैं तेरा स्कूल में दाखिला कराऊँगी। बेटी ने कहा, नहीं माँ, मैं अब नहीं पढ़ूँगी। मेरी वजह से तुम्हें कितनी परेशानी उठानी पड़ती है। पापा भी तुमको मारते पीटते हैं। कहते कहते रोने लगी। माँ ने उसे सीने से लगाते हुए कहा, बेटी, मैं बाजार से कुछ रुपए लेकर आई हूँ, मैं कराऊँगी तेरा दाखिला। बेटी ने माँ की ओर देखते हुए पूछा, माँ, तुम इतने सारे पैसे कहाँ से लाई हो? माँ ने उसकी बात को फिर अनसुना कर दिया। वक्त बीतता गया। माँ ने जी तोड़ मेहनत करके बेटी को पढ़ाया लिखाया। बेटी ने भी माँ की मेहनत को देखते हुए मन लगाकर दिन रात पढ़ाई की और आगे बढ़ती चली गई। इधर बाप दारू पी पी कर बीमार पड़ गया। डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने कहा, इनको टीबी है। एक दिन तबीयत ज़्यादा गंभीर होने पर बेहोशी की हालत में अस्पताल में भर्ती कराया।
दो दिन बाद उसे जब होश आया तो डॉक्टरनी का चेहरा देखकर उसके होश उड़ गए। वो डॉक्टरनी और कोई नहीं, बल्कि उसकी अपनी बेटी थी। वह शर्म से पानी पानी हो गया, कपड़े से अपना चेहरा छुपाने लगा और रोने लगा। हाथ जोड़कर बोला, बेटी मुझे माफ़ करना, मैं तुझे समझ ना सका। दोस्तों, बेटी आखिर बेटी ही होती है। बाप को रोते देखकर बेटी ने बाप को गले लगा लिया। दोस्तों, गरीबी और अमीरी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर इंसान का इरादा हो तो आसमान में भी छेद हो सकता है। एक दिन बेटी माँ से बोली, माँ, तुमने मुझे आज तक नहीं बताया कि मेरे हाई स्कूल के एडमिशन के लिए पैसे कहाँ से लाई थी? बेटी के बार बार पूछने पर माँ ने जो बात बताई, उसे सुनकर बेटी की रूह कांप गई। माँ ने अपने शरीर का खून बेचकर बेटी का एडमिशन कराया था। दोस्तों, तभी तो माँ को भगवान का दर्जा दिया गया है। माँ जितना औलाद के लिए त्याग कर सकती है, उतना दुनिया में कोई और नहीं कर सकता। तो मित्रों, आपको ये कहानी बहुत ही पसंद आई होगी, मैं उम्मीद कर रहा हूँ। और कहानी कैसी लगी इसके बारे में आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट को चेक करना ना भूलें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही बढ़िया stories देखने के लिए मिलती रहें।